दोस्तों, बिना शादी के ही एक लड़की अपने प्रेमी से 8 महीने की गर्भवती हो जाती है और उसके बाद वह गवाही देने से मना कर देती है। लड़की की उम्र थी 19 साल। जब वह गवाही देने से मना कर देती है अपने प्रेमी के खिलाफ, तो यहाँ पर कुछ ऐसा होता है, लोग भी दांतों तले उंगलियां दबाकर रह जाते हैं। आखिर उस लड़की के साथ क्या हुआ था और क्या यहाँ पर घटना घटी थी, पूरी जानकारी यहाँ पर लेने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना उत्तर प्रदेश के muzaffarnagar की है। उत्तर प्रदेश के muzaffarnagar में एक अंकिता नाम की लड़की रहा करती है जो अभी 18 साल की है और उसका एक रवि नाम के लड़के से प्रेम प्रसंग चल जाता है। रवि जो कि मेरठ के मवाना का रहने वाला है, रवि के साथ प्रेम प्रसंग चल जाता है, उसके साथ घूमने के लिए जाया करती है, कई बार होटलों में पड़ी रहा करती। लड़की नाबालिग है, लेकिन दोस्तों इसी तरह से इनका मामला चल रहा होता है। धीरे धीरे समय गुजरता है तो माँ बाप को पता लग जाता है। माँ बाप को जैसे ही पता लगता है तो वो अपनी लड़की अंकिता से कहते हैं कि तुझे शर्म नहीं आती, तेरी अभी उम्र भी नहीं हुई है और तू क्या गुलछर्रे उड़ाती हुई घूम रही है। अंकिता अपने माँ बाप की बात को मानती नहीं है और फिर रवि के साथ फरार हो जाती है। लड़की जब किसी लड़के को लेकर भाग जाती है तो उन माँ बाप के ऊपर क्या गुजरती होगी जिन माँ बाप ने अपनी लड़की को 17 और 18 और 19 साल तक पाला हो। दोस्तों यहाँ पर यह लड़की ऐसे ही माँ बाप का मुंह काला करवा कर उस लड़के के साथ भाग जाती है। अब माँ बाप इधर उधर इसको ढूंढने लगते हैं, पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई जाती है क्योंकि लड़की अभी 17 साल की थी और 9-10 महीने बाद वह 18 साल की होने वाली थी। कहीं भी पुलिस को उनका अता पता नहीं मिलता है। इसी तरह से तकरीबन 7-8 महीने गुजर जाते हैं। 7-8 महीने गुजरने के बाद उस लड़की का पता लग जाता है पुलिस को और पुलिस उस लड़की को और उस लड़के को पकड़ कर लाती है। लड़का बालिग हो, हो चुका था, 20 साल का था। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, लड़के के ऊपर पिटाई लगाई जाती है क्योंकि नाबालिग को भगा कर ले गया था। जैसे लड़की वापस आती है तो दिखता है वह युवती 8 महीने की गर्भवती थी। माता पिता देखते हैं कि भाई बेटी तो गर्भवती हो गई, तो उन गुस्से में आकर के उस लड़के को जेल भिजवा देते हैं। लड़का जेल में है। माँ बाप अब अब बच्चे को गिरवा भी नहीं सकते हैं क्योंकि 8 महीने का बच्चा हो चुका है। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, वो अपनी बेटी के ऊपर दबाव डालते हैं कि तू ऐसा यहाँ पर बयान दे जो तेरा जो प्रेमी है वो ज़िंदगी भर जेल में रहे, रेप का या बलात्कार का कुछ ऐसा आरोप लगा दे। लेकिन लड़की के पेट में आए 8 महीने का बच्चा था, वह ऐसी गवाही देने से मना कर देती है। बार बार माँ बाप से कहती है कि मैं उसी से शादी करूंगी, उसको जेल से निकलवा दो, मैं उसके साथ घर बसाऊंगी। लेकिन माँ बाप को यह बात नामंजूर थी क्योंकि इन दोनों ने घर से भाग करके जो उनकी बेइज्जती समाज में करवाई थी उस वह उससे वह आहत हो चुके थे, उनके सीने पर जख्म थे बेइज्जती के। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, बेटी मानती नहीं है गवाही देने के लिए, माँ बाप ज़बरदस्ती गवाही दिलवाना चाहते हैं। रात का समय था, माँ बाप मना रहे थे, बेटी मना कर रही थी, तो पिता उसका गला घोट कर बैठ जाता है। गला घोट कर बैठ जाता है और गला इतनी ज़ोर से घोट देता है कि उसकी वहीं पर तड़प तड़प कर मौत हो जाती है।
जब बेटी मर जाती है तो माँ बाप कहते हैं तो मर गई, अब क्या करें? तो पिता एक युक्ति निकालता है। पिता एक बोरे में जो रेहड़ी होती है उसमें भूस के बोरे रखे हुए थे, वह भूसा लेकर आया करता था गांव से बाहर। एक बुर्जी थी, बोंगी थी, जिसमें भूसा भरा हुआ था, भूसे का स्टोर रूम। अब वह भूसे की कुछ और बोरियां थी, उन्हीं बोरियों के बीच में अपनी बेटी की लाश को बोरे में भर करके उन्हीं बोरियों के बीच में डाल देता है और रेहड़ी को लेकर निकल जाता है जंगल की तरफ। वहाँ से गांव के लोग कुछ गुजर रहे थे, उनको उसके ऊपर शक होता है कि भाई रात के समय यह जंगल की तरफ क्यों जा रहा है, जबकि यह भूसा तो दिन में लेकर आता है। तो वह गांव का व्यक्ति चुपके चुपके से उसके पीछे पीछे चलने लगता है और वह गांव की नहर में, गांव से एक नहर गुजरती है, वहां जाकर अपनी बेटी को नहर में डाल देता है, उसकी लाश को नहर में डाल देता है। गांव का जो व्यक्ति था वह देख रहा था, जैसे ही वह रेहड़ी को लेकर वापस घर की ओर चला जाता है तो गांव का जो युवक था वह एकदम से उस बोरे को देखता है कि आखिर इसने क्या फेंका है। बोरे में उसकी बेटी की लाश थी। दोस्तों, गांव का जो वह शख्स था एकदम घबरा जाता है, लाश को किनारे पर खींचकर डाल करके वहां से गांव की तरफ भागता है और सारे गांव में खबर फैला देता है कि इसने अपनी बेटी को जान से मार दिया और नहर में लाश फेंक दी। पुलिस भी आती है, मामले को दर्ज करती है, लड़की की लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेजा जाता है और गांव वालों ने जैसा कहा था पुलिस के सामने तुरंत उस बाप को गिरफ्तार किया जाता है और सख्ती से पूछताछ की जाती है। तो वह बताता है कि यह गवाही देने से मना कर रही थी, इसने हमारी समाज में नाक कटवा दी थी, इसलिए मैंने इसका गला दबा दिया और गला कुछ ज़्यादा ही दब गया, इसकी मौत हो गई। दोस्तों, बाप को जेल में डाल दिया जाता है, विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज किया जाता है और जो आशिक था वह जेल में है और जो आशिकी कर रही थी वह लड़की, उसकी अब मौत हो चुकी है और बाप जेल में चला गया। दोस्तों, क्या कहना चाहोगे इस प्रेम कहानी के बारे में? क्या ऐसी कीमत चुकाकर हम प्रेम करना हमारा अच्छा रहता है, या माँ बाप जेल में चला जाए या प्रेमी जेल में चला जाए, ऐसी कीमत चुकाकर क्या प्रेम करना चाहिए, या फिर सब परिवार को साथ लेकर हंसते खेलते अपनी ज़िंदगी बसर करना चाहिए? आप क्या कहना चाहते हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगला प्रोग्राम जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।